नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी लोग एंड आपका स्वागत है एक और धमाकेदार वीडियो में। एंड गाइज आज के इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ एक और नया एडोन जिसका नाम है बाइक एडोन। अगर आपने ये एडोन माइनक्राफ्ट में लगा लिया तो आपके माइनक्राफ्ट में चार डिफरेंट टाइप्स की बाइक आ जाएंगी, जिनके नेम मैं आपको बता देता हूँ। Harley Davidson, motocross bike, quad bike and scooter. इन चारों बाइक्स को आप चला तो सकते ही हो, साथ ही साथ इनके लुक्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। इस एडोन को डाउनलोड करने से लेकर इस एडोन को माइनक्राफ्ट में लगाने तक का पूरा प्रोसीजर आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। सो इस वीडियो को फॉलो जोर से करना। एंड इन बाइक्स की क्राफ्टिंग रेसिपी मैं आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला हूँ, सो वीडियो में बने रहना। Now without wasting time let's start the video. इन चारों बाइक्स को लेने का आपके पास दो मेथड है। मेथड नंबर वन, आप क्रिएटिव में जाएं एंड वहाँ पे चारों बाइक्स के नाम को सर्च करके उनके स्पॉनर ले लें एंड then आप स्पॉन कर दें। मेथड नंबर टू के लिए आपको सर्वाइवल में जाना है एंड सर्वाइवल में आपको बाइक से डिफरेंट पार्ट्स को क्राफ्ट करना है। नेक्स्ट आपको लास्ट में सबको कंबाइन कर देना है ताकि बाइक बन जाए। Now guys ये आपके ऊपर आप कौन सा मेथड चूज़ करते हैं। एंड अब मैं आपको बाइक के पार्ट्स की क्राफ्टिंग रेसिपी बता देता हूँ। बाइक के अलॉयज़ के लिए ये रेसिपी, बाइक के टायर के लिए ये रेसिपी, हैंडल के लिए ये, सीट के लिए ये। एंड गाइस क्योंकि फोर टाइप्स की बाइक है सो फोर टाइप्स की बॉडी भी होगी एंड फोर टाइप्स की रेसिपी भी होगी। बाइक वन के लिए आपको यहाँ पर रेड डाई प्लेस करना है, बाइक नंबर टू के लिए ब्लू, बाइक नंबर थ्री के लिए येलो एंड बाइक नंबर फोर के लिए सियान। Now guys आपको इन सभी पार्ट्स को कुछ इस टाइप से रखना है एंड जैसे आप रखोगे आप, आपकी ये बाइक क्राफ्ट हो जाएगी। सो गाइज सारी रेसिपीज खत्म हो चुकी है। अब मैं आपको इसके डाउनलोड प्रोसेस के बारे में बताता हूँ। सो गाइज इस फाइल को डाउनलोड करने के सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे आपको do not click नाम से एक लिंक दिखेगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपके सामने ऐसे इंटरफेस ओपन हो जाएगा, आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे डाउनलोड्स का ऑप्शन होगा, उसके नीचे आपको एक छोटा सा लिंक दिखा होगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपके सामने ऐसे इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सो गाइस आपको यहाँ पे क्लिक here to continue पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट न्यू पेज ओपन हो जाएगा एंड यहाँ पे आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। आपके यहाँ पे डाउनलोड्स का ऑप्शन होगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। एंड जैसे आप क्लिक करोगे मीडिया फायर का पेज ओपन हो जाएगा एंड यहाँ पे आपको ब्लू बॉक्स दिखेगा। सो गाइस आपको इस ब्लू बॉक्स पे क्लिक करके इस फाइल को डाउनलोड कर लेना है। नेक्स्ट गाइस आपको अपनी फाइल मैनेजर में आ जाना है एंड इस वाली डाउनलोड फाइल को ढूंढ लेनी है। नेक्स्ट आपको इसके ऊपर सिंगल क्लिक कर देना है एंड जैसे आप क्लिक करोगे माइनक्राफ्ट ओपन हो जाएगी। माइनक्राफ्ट ओपन होने के बाद यहाँ पे तीन नोटिफिकेशन होंगे एंड इन तीन नोटिफिकेशन के बाद आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपको इस साइड स्क्रॉल करना है।
एंड आपको यहाँ पे ग्लो वाला ऑप्शन दिखेगा, आप उस पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपको माई पैक्स में आना है एंड इस वाले एडोन को क्लिक करके एक्टिवेट कर देना है। नाउ अब आपको बैक आ जाना है। नेक्स्ट आपको प्ले वाले बटन पर क्लिक करना है एंड एंड आपको जिस वर्ल्ड में ये वाला एडोन चाहिए आपको उस वर्ल्ड के सेटिंग्स में आ जाना है। नेक्स्ट आपको इस साइड स्क्रॉल करना है, आपको यहाँ पे बिहेवियर पैक वाला ऑप्शन दिखेगा, आप उस पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपको माई पैक्स में आना है एंड इस वाले एडोन को क्लिक करके एक्टिवेट कर देना है। सो गाइस ये वाले एडोन आपके वर्ल्ड में लग चुका है एंड आप इसे बड़े आराम से प्ले भी कर सकते हैं। सो गाइस उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी हुई। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना एंड ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।